आज जिसमें बजट खैद है निर्मला सीता रमन वहाँ पर पहुंची है और उनके साथ वितराज मंत्री भी मौझूद हैं और वो टाप दिखाते हुई क्योंकि इसी से आज बहुत सारी चीजे इस पिटारे से निकलने वाली इस टाप के पिटारे से जब सदन पटल पर निर कुछ बार उन्होंने पूर्ण बजट रखा एक बार अंत्रिम बजट और फिर एक बार पूर्ण बजट रखने की तयारी में चैरे पर मुस्कान लिए वे अब यह मुस्कान बाकी देशवासियों के चैरे पर आता है या नहीं वो देखने वाली बात होगी लेकिन वो जिसमें से बजट निकलने वाला है तो वो दिखाते हुए मीडिया को अनूप जी जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि देखें मूदी गॉर्मेंटे हमेशा से कड़े और महत्वपूर्ण फैसले लिये हैं बजट भी इसी की रूप रेका है आर्थिक सर्वेक्षण की बात की जा पहले आपको इस बात पर ध्यान देना होगा जब पिछली बजट जब निर्मला सितरमन पेश कर रही थी तो कहीं न कहीं उन पर दबाव जरूर रहा होगा क्योंकि वह चुनावी साल का बजट था लेकिन यह दबाव कहीं न कहीं बजट में देखने को नहीं मिला कोई आप इस वक्त में भी बिक्सित भारत का जो संकल्प प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने देखा है उसी की रोप रेखा पिछले बजट में देखने को मिली तो जाहिर सी बात है कि इस बार सरकार बन चुकी है पांस साल के लिए इंडिये की सरकार रहने वाली है तो ऐसे में यह इस पर भी कोई बहुत ही रेवडी वाला बजट आपको देखने को नहीं मिलेगा एक ठोस बजट देखने को मिलेगा जिसमें पांस साल की आगया आने वाले पांस साल की रूप रेखा देखने को मिलेगी इसके अलावा जो बिक्सित भारत संकल्प 2047 लेकर के प्रधानमंत जा सकता है इस पर विचार चल रहा है कहीं न कहीं करमचारियों को जो मिडल क्लास लोगों को अगर थोड़ी राहत दी जा सकती है तो वो सरकार इस बजट में दे सकती है बिल्कुल और अनूप जी देखे हमें और आपको भी इसका इंतजार रहता है कि टैक्स लाब में कुछ बदलाओ हो और मिडल क्लास तो ये चाहता है कि इस लाब में कुछ बदलाओ आए ताकि कुछ पैसे बचे तो उनकी जेब में जाए और जब वो टाप दिखा रही थी जिसमें बजट था तो निर्मला सीता रमण के चेहरे पर एक मुस्कान थी और हम भी मान के चले कि शाद ये मुस्कान आज हमारे और आपके चेहरे पर भी आए बिल्कुल सबको इदिजार होता है जाईसी बात है कि एक और भी चीज है जिस तरीके से सरकारी करमचारियों को जो NPS स्कीम है पेंसन स्कीम है उस पर भी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है इसके अलावा जो होम लोन जो आप टैक्स देते हैं उसका जो स्लाब रखा गया है अभी दो लाग उसको बढ़ाने का भी फैसला सरकार ले सकती है चुकि देखिए अर्थव्यस था अभी पट्री में है तो ऐसे में सरकार लोगों को जितना राहात दे सकती है जितना संभव है उतना राहात देने में किसी तरह की कोताही जो है वो सरकार के तरफ से नहीं की जाए की लेकिन वो इस कीमत पर होगी किसी तरीके से infrastructure development या किसानों के लिए जो योजनाय चल रहे हैं या health के लिए जो योजनाय चल रहे हैं उसका विस्तार देखने को मिलेगा वहां किसी तरह का समझोता जो है वो सरकार किसी भी तरीके से नहीं करने जा रहे हैं बिकल तो सरकार किसी तरह से समझोता नहीं करने वाली है क्योंकि अगर विकसित भारत आपको बनाना है तो उसके लिए आपको एक बहतरीन इंफ्रा स्ट्रॉप्चर तयार करने की जरूरत है उद्योग हो या फिर खेती किसानी हो या फिर बाकी चीज हो लेकिन अनूप जी ए जनरेट करनी पड़ेगी तो ऐसे में हम यह मान के चले कि चाहिए वो छोटे सेक्टर हो बड़े उद्योग धंदे हो MSME हो हर में सरकार कुछ ना कुछ ऐसा करेगी जिससे जादा से जादा रोजगार उत्पन हो जिससे युवाओं को फायदा पहुचे बिल्कुल अगर आप पिछले तीन सालों का ही आप अगर लेखा जोखा देखें तो सरकार का फोकस जो है वो रोजगार स्रेजन करने से ज्यादा कैसे लोग रोजगार में किस तरीके से रोजगार उत्पन करें उस पर जादा focus है यानि कि रोजगार देने वाले कैसे बने उस पर जादा सरकार का focus रहा है तो ऐसे में infrastructure, development और तमाम चीजों को करकर के रोजगार का कैसे स्रिजन किया जाएगा इस पर ज़ूर इस budget में भी focus र परहाने के लिए लगातार सरकार जो है वो काम कर रही है जिस तरह से उन्होंने इंसेंटिव स्कीम वो लेकर के आए कि कहीं ने कहीं छोटे रोजगार जो है बढ़कर सामने आए तो ये तमाम चीजें जो है आपको इस बजट पे देखने को मिलेगी बिल्कुल और अगर मैनिफेक्चरिंग सेंटर की बात की जाये जुकि बात हो रही थी कि देखे आप खुद रूजगार देने वाले बनिये प्रिधार मंत्री ने भी इसका कई बार जिक्र किया है अनूप जी और उन्होंने कहा कि देखे एंटर्पर्नियोशिप हो या फिर स तरह के बहुत सारे विजनरी आइडियाज मुदी सरकार की तरह से दिये गए तो ऐसे में हम ये मान की चले कि जो मैनिफेक्चरिंग सेंटर है या सेक्टर है उस पर जोर रहेगा फोकस रहेगा ताकि इस तरह से रोजगार परक्स संभावना आए आगे आने वाले दिनों मे भारत में देखने को मिले लोग अपने पैरों पर खुद खड़े हो पाए और जो एक चाइना की एकनौमी से हमेशा भारत की एकनौमी कही ना कही रिलेट करती है तो ऐसी एकनौमी बनने के दिशा में हम आगे बढ़ते हुए अपने आपको देख पाएंगे इस बजट में देखें आपको एक बात बताओं कि सरकार इस बात को जानती है कि भारत में मैन पावर जो है बहुत जादा है तो ऐसे में कहीं न कहीं अगर FDI को और आकरशित किया जाता है तो रोजगार अपने आप सरजित होती है जिस तरीके से पिछले हमने 10 सालों में देखा कि सरकार न सरजित करें लोगों को जादा से जादा रोजगार बिले देखें बिपक्ष लगातार जरूर इस बात को लेकर के जरूर सवाल खड़ा करती रही है कि इस सरकार में रोजगार सरीजन नहीं हो रहा है लेकिन जिस तरीके से तमाम विदेशी कंपनियां भारत में आई है ये भारत की पॉलिसी केंदर सरकार की पॉलिसी रही है एक फ्लाक्सिबिलिटी रही है जिसकी वज़ा से लगातार एफडियाई आकरसित हो रही है लगातार कंपनी यहां पर आ रहे हैं जिसकी वज़ा से रोजगार बहुत बढ़ा है रोजगार के साधन बढ़े है और देखे जब एक कमपनी देश में आती है तो कई तरह की सबसीडियरीज जो ब्यवस्थाएं हैं रोजगार हैं वो भी स्रिजित होती है देश में जिसका अफसीद्य फायदा जो है वो यंग जेनरेशन को मिलता है इस पर सरकार का जो फोकस है वो लगाता रहा है और आप देखेंगा क तो जी रेखना होगा कि आज जब बजट सदन पटल पर रखा जाता है वितमंत्री निर्मला सीता रमन के द्वारा तो किस से किसको कितना फायदा होता है इस पर आज